Good morning students, आज हम English में lesson 1 करेंगे, first day at school. इसमें क्या बताया है, कि जब एक बच्चा first day school जाता है, तो वो क्या-क्या सोचता है? ये देखे, I wonder if my drawing will be as good as the years, कि मुझे संदे, wonder का मिन क्या है? कि मुझे संदे, मिन्स doubt, कि मुझे संदे है, कि male drawing उनके जैसी, the years क्या है? उनके जैसी, मिन्स उन बच्चों के जैसी, अच्छी होगी या नहीं? Next is, I wonder if they all like me or just be full of stairs, मुझे संदे है कि वो सभी मुझे पसंद करेंगे या घूरते रहेंगे? गूरना मिन्स एक साथ, टक टकी लगा के देखना, ठीक है? तो stair का मिन्स क्या है? घूरना I wonder if my teacher will look like mom or grand मुझे संदे है कि, मिन्स मुझे doubt है कि जो मेरी teachers है, मुझे मेरी mom की तरह दिखेंगी या मेरी grands Grand means dadi ma, dadi ma की तरह दिखेंगी? I wonder if my puppy will wonder where I am और मुझे संदे है कि, मेरा पपी भी सोच रहा होगा कि मैं कहा हूँ? ठीक है? तो यह था आज का आपका पहला lesson इसमें एक बच्चे की thinking के बारे में बताया है, जब वो first day school जाता है कि जो बच्चे है, उनकी drawing मेरी drawing जैसी होगी या उनसे भी अच्छी होगी ठीक है? नेक्स्ट जो paragraph है उसमें क्या बताया है? कि जो teachers है, वो मुझे पसंद करेंगे या मुझे ऐसे ही देखते रहेंगे ठीक है? नेक्स्ट पराग्राफ में बताया है कि जो मेरी teachers होगी, वो मुझे mom की तरह दिखेंगी या मेरे grand, grand miss, दादा दादी की तरह दिखेंगी ठीक है? और नेक्स्ट में बताया है कि जो उसका छोटा पपी है, मिस छोटा डोग है, वो उसे ढूंता होगा कि आज मैं कहां गया ठीक है? यह देखें, new words है, wonder, wonder means doubt, संधे, drawing, drawing means pencil से कोई भी creative चीज बनाना, चित्रकारी, stairs, stairs means घूरना, किसी भी चीज को टक-टकी लगा के देखना, grand, grand means दादा दादी, और पपी, puppy means baby dog, thank you